Welcome to channel Knowledge of Pharmacy. तो Diethylcarbamazine Citrate का आज हम रिव्यू करते हैं, ये टैबलेट का आज हम रिव्यू करते हैं। तो <clears throat> इसके कुछ ब्रांड नेम की बात करते हैं तो Banocide forte, Banocide forte जो कि 100 और 50 एम जी में मार्केट में अवेलेबल है। तो ये Banocide forte है और ये Banocide forte की टेबलेट है। और दूसरी ब्रांड की बात करते हैं तो Hetrazan, Hetrazan 50 और 100 मार्केट में अवेलेबल है। और तीसरे ब्रांड की बात करते हैं तो Unicarbazan forte, जो कि ये Unicarbazan forte और Hetrazan, तो ये दवा जो है मार्केट में मिल जाती है। और चौथी जो दवा है ABU-SBD 150, यानी 150 एम जी जो मार्केट में मिल जाएगी। तो ये इसकी स्ट्रेंथ हुई कि 50 एम जी, 100 एम जी और ये 150 एम जी। अब ये क्या है? ये जो है एंथेलमेटिक ड्रग है, एंथेलमेटिक्स ड्रग है। और हम इसके यूज की बात करते हैं तो Diethylcarbamazine का उपयोग जो है वो या फिर treatment of use treatment of worm infection, worm infection, this medicine work, work by killing the worm parasite worm infection, यानी ये Diethylcarbamazine का उपयोग कुछ कृमि संक्रमणों के उपयोग में किया जाता है, यानी उपचार में या उपचार में किया जाता है। और ये कृमि, कृमियों को मारने का कार्य करती है, यानी मारने का कार्य करती है। या Diethylcarbamazine एक कृमिनाशक दवा है, ये एक कृमिनाशक दवा है जिसका उपयोग, अ, बुचेरेरिया, बुचेरेरिया या बेनक्रेप्टी और लोआ लोआ जैसे फायरेल, फाइलेरिया या फाइलेरियल संक्रमणों के इलाज के लिए किया जाता है। और फाइलेरिया या के उपचार में साइट्रेट कृमि विशेष रूप से बेनक्रेप्टी एवं लोआ लोआ के लिए, अ, जो है उपयोग में लाया जाता है। अब इसकी बात करते हैं हम, अ, फाइलेरिया या Filariasis जो है ये क्या होता है। आपने देखा होगा गांव में ये हाथी, जिन कुछ मनुष्य ऐसे होते हैं जिनका जो पाँव होता है यानी पैर जो होता है वो हाथी के समान मोटा हो जाता है, मोटा हो जाता है, जिसको हम हाथी पाँव भी कहते हैं। इसको आप लोगों ने इंटर में पढ़ा भी होगा। और ये जो है, अ, या एलिफेंटिस, एलिफेंटेटिस जिसे हम बोलते हैं, तो इसको कहते हैं, या बन ब्रो क्रेप, क्रेप्ट, तो इसमें जो है इसका उपयोग करते हैं। या फिर स्नोफीलिया, स्नोफीलिया में भी कुछ लोग इसका उपयोग करते हैं। इसमें क्या होता है, ये अब जब चेक, चेकअप कराया जाता है लैब में तो स्नोफिल्स जो है बढ़ जाता है। इसमें क्या होगा, स्नोफिलिंग लंग्स, यानी आपका जो फेफड़ा है उसमें स्नोफिलिंग लंग्स जो है इसमें क्या होता है, फिल हो जाता है, हाइड्रोलिसिस हो जाए यानी पानी या म्यूकस जो है फिल रहता है। या ट्रॉपिकली पल्मोनरी स्नोफिल्स ट्रॉपिकली जो, जो है इसमें इसको यूज करते हैं। और हाइड्रोसिल, Hydrocell में इसको यूज करते हैं। इसमें क्या होता है, विषण कोश जो होते हैं उसमें पानी भर जाता है। मनुष्य के जो विषण कोश होते हैं उसमें हाइड्रोलिसिस यानी पानी या पानी भर जाता है, उसमें भी इसको उपयोग में लाते हैं। या लायरोसिस, इसमें क्या होता है, आँखों का कीड़ा जिसे कहते हैं, ये लोआ लोआ के कारण होता है, ये एक अफ-, अफ्रीकी या लोआ लोआ के कारण होता है। या रिवर ब्लाइंडनेस में भी इसको यूज करते हैं। और इसको ओको से ओकोसेर सी सियासिस में भी इसको यूज करते हैं। और ये अपना कार्य कैसे करता है, ये inhibitor, inhibitor arachidonic acid, arachidonic acid के मेटाबॉलिज्म को ये क्या करता है, इनहिबिट करता है या रोक देता है। तो इसमें क्या होता है, इनेट, अ, इम्यूनाइजेशन शरीर में डेवलप हो जाता है, जिससे कृमि बाहर या मर जाता है। और ये इस तरीके से काम करता है। या आप इन्वॉल्व सेंसिटि-, अ, sensitizing microphilo-, microfilaria to, uh, phagocytosis S T D D E C activity against for, against for, इसमें क्या होता है, अगेंस्ट फॉर ब्रुगिया, अ, मलाई माइक्रोफाइलेरिया के जो है, अ, is a development including nitrate oxide synthesis in the, uh, cyclo, uh, cyclogenesis pathway. तो ये इस तरीके से अपना जो है वर्क करता है। अब कुछ Side effect की बात करते हैं, तो इसमें Side effect इसके क्या-क्या हैं, तो हेयर लॉस यानी, अ, बाल जो है झड़ सकता है, विजन डिस्टि-, अ, डिस्टर्बेंस यानी आपको जो आँखों, अ, का जो, अ, विजन है दिखाई पड़ने में वो डिस्टर्बेंस हो सकता है, यानी, अ, दे-, देखने में प्रॉब्लम हो सकती है, हेडेक हो सकती है, डिजीनेस हो सकती है, डिजीनेस या वोमिटिंग उल्टी हो सकती है, और नोजिया हो सकता है, मिचली, फीवर और, अ, मसल्स पेन, आपके, अ, मसल्स में पेन हो सकता है, दर्द हो सकता है, एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है, swelling of lymph node, lymph node में स्वेलिंग हो सकती है, लिम्फ नोड में स्वेलिंग हो सकती, हो सकती है, और लिम्फो, अ, जी टिस, हो सकता है, लिम, लिम्फोएडिमा हो सकता है। डिक्रीज एपेटाइट यानी भूख की कमी, भूख घट सकती है। और urticaria, rigors, general discomfort of chills, ये सारे कंडीशन आपको हो सकते हैं। और कुछ एंट्रा कंट्रा इंडिकेशन की बात करते हैं। Previous history of heart problem, जिनको हार्ट की प्रॉब्लम हो वो इनको ये जो है इसके साथ कंट्रा इंडिकेशन हो सकता है। और gastro intestinal problem and allergic problem, तो जिनको गैस्ट्रो इंटर यानी पेट की दिक्कत है तो या फिर एलर्जिक रिएक्शन है उनको भी या डॉक्टर से कंसल्ट कर लेना चाहिए। ये पहली बात तो बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के नहीं लेना चाहिए। प्रेगनेंसी, अगर आपको प्रेगनेंसी या फिर रीनल इम्प्रूवमेंट है या फिर जो है तो आपको जो है या पीडियाट्रिक पेशेंट है तो जो है बिना डॉक्टर के सलाह से और आप उनसे कंसल्ट करके ही जो है ले सकते हैं। अब हम इसके डोजेज की बात करते हैं तो डोजेज में according to body weight, body का आपके बॉडी वेट के अकॉर्डिंग इसको लेना चाहिए। और जैसे कि एडल्ट के लिए two two three milligram M G पर, पर किलोग्राम जो बॉडी वेट के अकॉर्डिंग आपको लेना चाहिए। या कभी-कभी इलाज के दौरान जो है पहले दिन, पहले दिन one M G पर K G orally after meal यानी खाने के बाद जो है डॉक्टर देते हैं। और दूसरे दिन क्या करेंगे, one M G orally three time देते हैं। और तीसरे दिन क्या करेंगे, one two M G पर K G orally three, three day देते हैं। उसके बाद डे फोर यानी चार से चौदह दिन पे क्या करते हैं, छः M G पर K G per day in three divide doses filariasis जो फाइलेरिया होती है नौ M G पर K G per day orally three divide dose in जो है ऐसे आप वो अपने अकॉर्डिंग देते हैं। ओके थैंक्स. आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं क्योंकि वीडियो लंबी जा रही है। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।